हाई गाईज वेलकम तो मद्री पंडेट चैनल फॉर्दो मद्रीस्ता बाइदो मद्रीस्ता वर्ल्ड कप आज हमें देख रहा है क्योंकि आपको आज अपसेट भी दिखा और एक बहुत ब्रिलियंट पर्फॉर्मेंस भी दिखी ब्रिलियंट बहुत नेक्स लेवल थी जहां पर मैं यह कह सकता हूं कि मैंने आज एक टीम को हिस्ट्री बनाते हुए देखा मैंने दूसरी तरफ एक ऐसी टीम को अपनी जर्मनी एक ऐसा नेशन है जो वर्ल्ड कप के लिए अपने आपको बहुत रिनाउन और बहुत नेक्स लेवल चलता है बट आज की गेम पर अगर मैं स्ट्रेट अप आऊं तो मुझे समझ नहीं आया आज क्या हुआ आप इनिशली बहुत जादा चांसेस क्रिएट कर रहे थे बट एंड प्रोड़क्ट आपका कहा था यहीं पर मैं यहीं पूलूंगा कि वर जर्मनी और टीम स्केरी बिकॉस आप वेरी क्लिनिकल नाइं जस्टिफाइड ओके आपके पास एक लिनिकल नाइं था यह वो वर्किंग डेली विल बट उसके बिना क्या जर्मनी चाहूंगा कि विदान हांसी फ्लिक एजर मैंजर जो बहुत जादा रिजल्ट निकाल पा रहे हैं तेरा आज के रिजल्ट देखके क्या मूड हुआ है यहर हांसी फ्लिक को हम एसा मैंजर मानते हैं जो की रिजल्ट हमेशा से ग्रांड डाउट करना चानते हैं and he's you see when I say the name हांसी फ्लिक I see results I see victories victories by a very good margin आज जर्मनी ने ने बहुत डिसपोइंट किया है पूरा डिफेंस की बात करें जो चीज़ें आपको बोलनी आप वो बोल सकते हो उस गेम के बारे में I think डिफेंस बहुत ही वलनेरेवल था लोग कहले हैं कि जर्मनी ने अपने चांसे फिनिश ने किया किस तरीके से खाया है आप देखो वो किस हिसाब से उनने कंसीड किया है आप वो देखें questions उठते हैं जर्मनी साइड पर यार यह वल्लकप बहुत अजीब जा रहा है in a good way also in a bad way also here's why इंगले ने एक ऐसी टीम थी जो छे गेम हारती जा रही थी या ड्रो निकालती जा रही थी first game में आके वो 6-2 जीज जाते है Spain victories grind कर रही थी they weren't smashing opponents like what they did today and Germany कैसी टीम थी जो अच्छे फॉर्म से आ रही थी world cup में मैंने खुद ने उनको finalist या फिर winners का prediction दिया and they've disappointed me today अभी आज का match ना उनके group में उनके रही easiest match because अगला match वो हमें खेलेंगे Spain को and it is not at all going to be an easy picture ये तू भी जानता है ये मैं भी जानता हूँ ठीक है ना तो देखना पड़ेगा वहाँ हांजी फिलिक has got four days five days to decide what his team should be like उसकी backline pairing बराबर नहीं है and जब आपकी backline pairing बराबर नहीं है आप ऐसी चीज़े notice करते हो अभी majority लोग ये देख रहे हैं वो Real Madrid fans है भाई आप देखते हो ये हमारी season constant backline pair नहीं रही है मतलब Root Digger मिलिटाओ Alaba मिलिटाओ Alaba Root Digger change होतीर area और कभी नाचो यहाँ पर Schlotterback को slot in कर दिया होनोंने हम backline expect कर रहे थे जहाँ पर Nicholas Soule होंगे जहाँ पर Root Digger होंगे and शायद से you would see David Roman Hoffman or someone else you weren't expecting Schlotterback to play Suriyan's तेरे का था था तू बता यार देख I'll be really honest यहाँ पर यह बात ज़रूर बनती है मैं defense को तो question करूँगा है करूँगा but forward line में आपका जो एक final pass होता है जो आपका box के अंदर जाना होता है वो नहीं था आज और final finishing product तो था ही नहीं जो first goal भी इन्होंने मारा है अच्छा goal था of course creativity quotient वगेरा सब दिखा but still आप यह बोलोगे कि this is not Germany we used to know यह Germany जब एक goal मारती थी Germany दो मारती थी तीन मारती थी चार मारती थी पांच मारती थी छे मारती थी ruthlessness आज lacking दिखी है और जो finishing patch होता है चीजों का वो भी नहीं यहाँ पर अगर मैं penalty की बात करूँ जो first goal था यार उसमें they were looking very good उन्होंने एक attacking sequence बहुत प्यारा सा बनाया है कि यहाँ से pass गये यहाँ से through ball निकाली वहाँ से chipping shot आया वहाँ से David Rom ने pass निकाला but at the end of it गुल्दुवान गिर गे नीचे और जब आपको वो penalty मिली आपके पास goal scoring opportunity ज़रूर थी I think कि this attack should be very scary अगर आपके पास Thomas Muller जैसा player है जो दो बारी World Cup में golden boot जीट चुका है तो आपके पास ऐसे team नहीं है जो weak team है they are supposedly one of the strongest teams playing the World Cup and to be very honest this is a very much the performance we were not expecting them to put because जैसा विदात्रे बहुत क्लिरली बोला Kosta Rika was the sorry अगर आप देखें तो Japan was an easy game next game आपका Spain के अगेंस फिर कोस तारीक है बट अगर आप Spain के अगेंस भी points नहीं लेगे आपाते then what हाँ वेदान कंटिन Suryan Chiar it is really very surprising because I am a fan of Spain I am a fan of Spain Germany next game Germany poor but honestly should I even be happy because this is a top nation who deserves to play in the knockout series of the world cup for sure they've got the quality but it'll be surprising to see that Sunday could be the last time you would be see Germany in the world cup absolutely surprising and यर this world cup कितना surprising इर इस बीं the world cup of the underdogs clearly तो अब तेरे तेरे आज टीम बड़ा अच्छा खेली तो congratulations for the win first of all and the way they played I was totally in awe even though I am not a big Spain yard fan आप लोगो को पता है I am very vocal about it but today credit where it's due और यह हमेशा होना जी कि आप जो टीम अच्छा खेलती है उनके बारे में मैं बस थोड़ा सा बोलना जाओंगा इस पर विदान पर तू कंटीनू करना इस पर मैं यही कहूंगा कि Spain न एक ऐसी टीम थी जिनसे मैं एक गोल मार के न match settle करने वाला समझ रहा था बट आज जो उनने किया है that means वो तीन गोल भी मार सकते एक मैच में वह ऐसा भी हो सकता है कि वन निल भी लीड रख सकते है और वह ऐसा भी हो सकता है कि आज के ऐसा वह एक खतम कर दे एन हाइलेशन हो जाए दूसरी टीम का तो मैं एक और चीज़ जो आड़ करना चाहूंगा कि पेडरी आड गावी भाई और वन फॉर दे फूचर और बासलोना फैंस प्रेड टू गॉड एवरी सिंगल डे कि आपके पास ऐसा प्लेयर आए है जो आपको ऐसे आगे तक लेके जाएंगे क्योंकि I'm in awe of both of them अब विदान तू कंटिन्यू कर यहां से क्योंकि पेडी टीम है ले कि अचुछ तूने भी बोला ना Gavi और पेडरी मैं इतना हैप करने जाऊंगा ना लेमासी अच्छ प्रोडूस्ट श्यावी और इनियस्ता और इस ज़स्त अमाटर अटर भाडूस्ट प्रोडूस्ट अच्स्ट लेनेल मेरी also but not in the literal sense but get my the way I am reacting yarr Javi sorry Gavi and Pedri these guys they are age and they are performing at such a high level with so much maturity and not just these players yarr defense bhai out of the blue khila ra ta Louis Henry ke aaj mene poori different spain dekhi hai bhai in terms of tactical tactics and tactics I have explained in my stream pe abhi phir se karta ho verticality, width because you are looking at Costa Rica centrally overload create although it was very ineffective because you are centrally overload create so you press b also Costa Rica has not seen any intent any press, any counter press, any counter press anything from Costa Rica spain has got the gaps, spain has been explored okay, overperforming that is true that is for sure true, 7 goals on 3.5 or 3.6 that is overperformance for sure but you see the rest of the stats 82% ball possession bhai kisai kaita hai Costa Rica did not have even one shot not just on target but a shot in general ek shot nahi lepa hai bhai humare third mini hai unhaish someone time pass kera raha tha bai bhai aise bas khadio ke aise baih literally, not even kidding boro kya tha bhai bandha toh it is amazing and ek chiz bas hye kahunga 2010 ke world cup mein joki meera first world cup sajjo mei na dekha hai spain nye us world cup mein sif 8 goal maarete hai aaj ke is game mein, sirf is game mein saat goal maare hai now i am not comparing the two sides there's a difference between you know the generations and what not the playing facilities what not but i am just saying that Costa Rica ek week thindi for sure okay but ap spain ne jo aaj ki hai you cannot undermine that agar aap ek spain fan nahi ho apne maatshoes asa bore kiya hai because apke liye ek one-sided affair ho ga but for a spain fan this means a lot ek aise baksa am guzre hain jaha par ab humain confidence ki zharata hai and ye youngsters pedri, gavi you know aur kon kan hai balde ye sare players humain dee rahe hain wo confidence and we can believe in our team that we can do great things bhai aur kya hi bolu rodri at centre-back bhai suryaan chi first game ta rodri at centre-back bhai dhekho mein ye hamisha ka teer ko ye bhi kaun ga ki aspirations rakho his team se of course people were not backing lucho at this point of time because of what he has done he has taken a bold decision here but ek chiz hai ki jib delbos ko agar abhi thay un logon ne bhi bold decisions liye te aur bold decisions lenye ke baad hi they were able to grind result of course this pain team has a lot of youngsters which will sorry explode the way 9.30pm to vedant as a ronaldo fan suu apko dikhenke world cup me to kya sa lag raha ki suu aaj dikhega after all that contract situation ronaldo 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 said that i have not been focused on games motivation me lag and i had certain reasons family reasons mental reasons the club wasn't really backing me he said that he said that but now this is the world cup this is your final stages of your career your final world cup i'm not going to say that ronaldo is going to lift the world cup i don't want to predict that i don't want to you know i want to be very careful with my words but i expect portugal to win tomorrow unpredictability in the world cup for sure but fernando santos is not a bewa-koof coach he wins the nation is okay and i am expecting portugal to win the game tomorrow i see starting line-up i see Tiogo coach at goalkeeper for sure backline i think it's gonna be Ruben Diash in the backline with Danilo Pereira and you can Tiogo at right back Nuno Mendez is injured he's out for the game Joao Cancelo is your left back mid-feed you can see Ruben Neves William Carvallo and Fernandez as your camp striker Cristiano Ronaldo left wing Rafael Liao and right wing Bernardo Silva now I'll take your thoughts What do you think do you think what would you think about the ideal centre-back pairing you cannot say Ruben Diaz versus Pepe because these guys have not played together since a very long time if you ask me I would have said what you have said already Ruben Diaz and Pepe but the thing is they have not played together so much after Nations League you cannot see and to be very honest Daniel O'Pereira decent job he has been the best centre-back in PSG so you can see this guy is going to give 110% on the pitch and Daniel O'Pereira of course he deserves that all that abuses he gets that you don't pass at times justified but racism we don't promote but next thing I want to say if you don't play you shouldn't give it try same thing Lucho नहीं किया और आपको दिखा आज result कैसे grind out हुआ even though Rodri को centre-back खिला but Rodri को the way he was put into the team Lucho knew how to use that player यहाँ पर यहाँ पर पर यहाँ पर यहाँ पर ना सूरिया एक चीज़ यहाँ विल्यम कारवालियो इस नौट अगर प्लियर प्लियर यहाँ पर देख शुके है बुरुन फर्नाड़स के लिए मैं यहाँ जाता है तू बिल्डब से दूर तू आगे रहाँ तरे ले बॉल लाकर देए तू बुर से गोल तू नौट थू चांस बना बट तू बिल्डब ईब से दूर तू खले लिए लिग्टा है तू प्रजान रेते हैं तू अट प्लियर जाता है प्लियर बप्लेट आप्लेट बिल्यर प्लिए लुटा बचलने के लिए ठीक है, ठीक है, and यार, एंड में बस ये बोलना चाहूंगा, I am going with the predictions of 2-1, Portugal will win this game, but यार, with this, if you are watching the video till the end हाला मादरे, इनना तमास, हस्ता इल फिनाल वामुस रियाल, सुवी! टेक एगाईश, and मास्कुण